Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम shweta है। आज का जो Vlog है वो मेरे प्रेगनेंसी सीरीज़ का कंटिन्यूएशन है। तो आज के इस Vlog में मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ अपने ट्विन प्रेगनेंसी का एक और एक्सपीरियंस। तो आज का जो टॉपिक है वो है सर्विकल सर्क्लाज का। तो सर्विकल सर्क्लाज को लेकर के मुझे दो तीन कमेंट्स भी आए थे कि ट्विन प्रेगनेंसी में सर्विकल सर्क्लाज रेकमेंड करते हैं डॉक्टर्स, तो उसमें क्या वो पेनफुल होता है या फिर उसका प्रोसेस कैसा होता है और उसके बाद का जो पीरियड होता है उसमें कैसा फील होता है, ये सब कुछ मैंने सोचा कि उसके ऊपर में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊं जिससे कि आपको और अच्छे तरीके से मैं वो एक्सप्लेन करके बता सकूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का। तो इस वीडियो में मैं आपको पार्ट वाइज सब कुछ बताऊंगी। लाइक सबसे पहले मैं बताऊंगी कि व्हाट इज सर्विकल सर्क्लाज, क्योंकि ये एक क्वेश्चन है जो कि सबसे पहले दिमाग में आता है जब हमारे डॉक्टर्स रेकमेंड करते हैं प्रेगनेंसी के टाइम पे स्पेशली कि आपको सर्विकल सर्क्लाज करना है। तो सर्विकल सर्क्लाज क्या होता है, सबसे पहले हमारे दिमाग में वही सारा क्वेश्चन आता है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगी कि व्हाट इज सर्विकल सर्क्लाज। उसके बाद के पार्ट में मैं आपसे बताऊंगी कि why cervical cerclage is done और rather why when it is needed. और थर्ड पार्ट में मैं आपको बताऊंगी कि मेरा पर्टिकुलर एक्सपीरियंस सर्विकल सर्क्लाज का कैसा रहा, क्या हुआ था, उसके बाद कैसा रहा, वो सब कुछ मैं आपको थर्ड पार्ट में बताऊंगी। तो तीनों पार्ट को एक्सप्लेन करती हूँ मैं फर्स्ट स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करती हूँ what is cervical cerclage. So friends, before I start with today's topic, I request you all कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा, जिससे कि मुझे एक पॉजिटिव मोटिवेशन मिलेगा और भी अच्छे अच्छे वीडियोज़ और भी अच्छे अच्छे कंटेंट्स आपके लिए बनाने के लिए। और ट्विन प्रेगनेंसी से रिलेटेड और भी जो क्वेरीज होंगे आपके, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, जिससे कि मैं आगे की जो वीडियोज़ बनाऊँ तो उसमें वो टॉपिक ज़रूर से कवर करूँ। तो first we need to understand what is a cervix. तो cervix is basically the lower part of your uterus that opens to your vagina. मतलब अगर सिंपल भाषा में मैं अगर आपको बताऊं तो आपका जो गर्भाशय है उसका जो नीचे का जो हिस्सा होता है वो होता है सर्विक्स, जो कि आपके वजाइना में जाकर के ओपन होता है। तो सर्विक्स का मतलब समझ में आ गया। What do you mean by cerclage? सबसे पहले दिमाग में यही आता है कि सर्विक्स तो हमें समझ में आ गया, बट सर्क्लाज का मतलब क्या होगा? तो सर्क्लाज इस सिंपल टर्म्स में उसको स्टिच करना होता है, उसको स्टिच करके उसको बंद कर देना होता है। तो आप जो प्रेग्नेंट होती है तो आपका सर्विक्स क्लोज्ड होता है, लेंथ में लंबा होता है और ये बहुत ही फर्म होता है। तो डिलीवरी के टाइम पे क्या होता है कि यही सर्विक्स धीरे धीरे करके सॉफ्ट होना, डायलेट होना शुरू कर देता है और इसका लेंथ कम होना शुरू हो जाता है और ये ओपन होना शुरू हो जाता है, जिससे कि आपका चाइल्ड बर्थ के लिए खुद को प्रिपेयर करना स्टार्ट कर देता है। सो, अभी तक मैंने आपको बताया कि सर्विक्स क्या होता है, what do you mean by cervical cerclage, और मैंने बताया कि सर्विक्स का क्या यूज़ होता है और ये आपका यूट्रस से कहाँ पे अटैच होता है, ये मैंने आपको अभी बताया। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया अपना कि सर्विकल सर्कलाज क्या होता है, सर्विक्स का मतलब क्या होता है, क्योंकि ये जो चीज़ है, ये जो एक बड़ा सा जो टर्म जो हमारे ऊपर डाल दिया जाता है कि अगर आपको सर्विकल सर्कलाज करवाना है, डॉक्टर जब बोलते हैं, ये रेकमेंड करते हैं, तो हमारे दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस अचानक से आ जाते हैं और हम सोचने लग जाते हैं कि ये क्या है, क्योंकि कोई भी एक छोटा सा भी टर्म प्रेगनेंसी में जब डॉक्टर्स बोलते हैं तो हमारे दिमाग में ये क्वेश्चंस आता ही है कि इस टर्म का क्या मतलब है। अब सेकंड पार्ट में मैं आती हूँ कि सर्विकल सर्कलाज कब करते करने के लिए बोलते हैं डॉक्टर और ये क्यों किया जाता है, कब होता है, किस केस में होता है। तो जो सबसे बेसिक रीज़न होता है जब आपके डॉक्टर सर्विकल सर्कलाज करने के लिए बोलते हैं तो उसका दो बेसिक रीज़न होता है। सबसे पहला ये होता है कि चाहे तो आपका सर्विक्स वीक है या फिर आपका जो सर्विक्स है वो जल्दी ही खुल गया है, आपका जो चाइल्ड बर्थ का जो प्रोसेस है जो स्टार्ट होने वाला है, जब आपका बच्चा रेडी नहीं है बाहर आने के लिए, उसके पहले ही आपका जो सर्विक्स है अगर वो खुल गया है, जल्दी ओपन अप हो गया है, तो उस केस में सर्विकल सर्कलाज करने के लिए डॉक्टर रेकमेंड करते हैं। उसके अलावा अलावा भी और बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं जिसके लिए आपको डॉक्टर्स सर्विकल सर्कलाज के लिए रेकमेंड कर सकते हैं। तो ये जो दो बेसिक रीजंस है, ये मेन रीजंस होते हैं जिसके लिए डॉक्टर्स बोलते हैं कि आपको सर्विकल सर्कलाज करवाना है। तो फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको बताया कि सर्विकल सर्कलाज क्या होता है, सेकंड में मैंने आपको बताया कि बेसिक रीजंस क्या होते हैं सर्विकल सर्कलाज करने के लिए डॉक्टर्स कब बोलते हैं। अभी थर्ड पार्ट में मैं आती हूँ जो कि जो मेन पार्ट है वो है कि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस क्या था सर्विकल सर्कलाज का, वो मैं अब आपके साथ में शेयर करती हूँ। तो कुछ कुछ पॉइंट्स है जो कि मैं मैंने सोचा कि मैं आपको बता दूँ। सबसे पहला चीज़ कि मेरा जो सर्विकल सर्कलाज हुआ था वो ट्वेल्थ वीक में हुआ था। और दूसरी चीज़, जब अल्ट्रासाउंड किया था तो मेरा सर्विक्स का जो लेंथ था वो आ, मुझे याद नहीं है कितना था, बट वो आ, जितना होना चाहिए उस लिमिट से ज़्यादा था, तो इसीलिए मुझे सर्विकल सर्कलाज करने के लिए मुझे डॉक्टर ने रेकमेंड किया था। और तीसरी चीज़ था कि ट्विन प्रेगनेंसी थी और बेबीज़ थोड़े नीचे की तरफ आ गए थे, तो जिसकी वजह से डॉक्टर ने कहा था कि मुझे सर्विकल सर्कलाज कराना रेकमेंड किया था मुझे। तो ये तीन चीज़ें, ये तीन पॉइंट्स था जो मैंने सोचा कि आपको बता दूँ। हो सकता है कि आप इससे रिलेट कर सके तो आपका भी दिमाग में ये सब चल रहा होगा, तो इसीलिए ये मैंने आपको बता दिया। तो और एक बात मैं बता दूं कि ज़रूरी नहीं है कि सारी ट्विन प्रेगनेंसी में डॉक्टर सर्विकल सर्कलाज रेकमेंड करते हैं। कुछ कुछ केस में जैसा कंडीशन होता है, जैसा सिचुएशन होता है, उस हिसाब से डॉक्टर्स कहते हैं सर्विकल सर्कलाज करवाने के लिए। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप अगर twinbabies से प्रेग्नेंट है तो आपको डॉक्टर्स सर्विकल सर्कलाज करने के लिए बोलेंगे ही बोलेंगे, ऐसा ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ अपने हॉस्पिटल एडमिशन से। तो क्या हुआ कि जिस दिन सर्विकल सर्कलाज होना था मेरा, तो उससे ठीक एक दिन पहले आ, मुझे हॉस्पिटल में एडमिट कर लिया गया था। और जिस दिन सर्विकल सर्कलाज होने का था तो सुबह सुबह के टाइम पे ही आ, मेरा स्लॉट था, तो सुबह सुबह के टाइम पे ही हो गया था फटाफट से।
तो जो भी
और I think आधा से एक घंटा टाइमिंग लगा था टोटल प्रोसेस कंप्लीट करने में। तो सबसे पहला जो चीज़ हुआ था कि जिस दिन मुझे एडमिट किया गया था तो उस दिन पूरा मेरा जो हिस्ट्री वगैरह है, जैसे मेरी फैमिली हिस्ट्री, मेरी फैमिली बैकग्राउंड की अगर किसी को किसी तरह का कोई disease, sugar, thyroid, blood pressure, किसी भी तरह का अगर कोई दिक्कत है, मुझे अगर किसी तरह का दिक्कत है तो वो सारा कुछ नोट डाउन कर लिया गया। सारा जो भी आ, मेरा अगर किसी तरह का एलर्जी है किसी फूड से, अगर किसी मेडिसिन को मैं पर्टिकुलरली ले रही हूँ, वो सारा कुछ नोट डाउन कर लिया था डॉक्टर ने। उसके बाद में जब जिस दिन सर्विकल सर्कलाज होना था तो उस दिन I think सुबह सुबह के टाइम पे आ, मेरा हो गया था, तो सुबह सुबह का स्लॉट था मेरा। जब पूरा सर्कलाज का जो प्रोसेस कंप्लीट हो गया, I think उसके एक से डेढ़ घंटे के बाद में मुझे होश आया था।
तो
तो सिक्स टू सेवन आवर्स मुझे हॉस्पिटल में ही रखा गया था ऑब्जर्वेशन के लिए कि किसी भी तरह का अगर दिक्कत होता है कि ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा अगर हो रहा है तो वो सब कुछ डॉक्टर वो देखने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए हॉस्पिटल में रहते हैं। और जितनी देर मैं हॉस्पिटल में थी उतनी देर I think मुझे उतनी देर सिक्स टू सेवन आवर्स जो मैं हॉस्पिटल में थी तो मुझे डॉक्टर ने ग्लूकोज ही चढ़ रहा था। और उसके बाद में I think जो सबसे पहला जो चीज़ मैंने खाया था, पिया था, वो था चाय और बिस्किट खाया था मैंने। यस, चाय और बिस्किट खाया था मैंने। और फ्रूटी भी मंगाया था, बट वैसे मतलब मन तो कर नहीं रहा था, तो बस वही खा करके फिर उसके बाद में डॉक्टर ने छुट्टी दे दी थी। तो सिंपल सा जो सर्विकल जो सर्कलाज का जो प्रोसेस होता है वो मैं बता दूं कि आपको हॉस्पिटल में एक दिन पहले एडमिट कर लेते हैं।
जैसा मेरे साथ हुआ मैं वो बता रही हूँ कि एक दिन पहले एडमिट कर लिया, फिर उसके बाद में सारा जो एनेस्थीसिया के जो doctor होते हैं वो सारा जो हिस्ट्री होता है, medical history, family background history, वो सारा कुछ नोट डाउन कर देते हैं, क्योंकि उनको एनेस्थीसिया देना रहता है तो उनको ये सारी चीज़ों के बारे में पता रहना चाहिए कि अगर किसी चीज़ का दिक्कत हो एनेस्थीसिया के प्रोसेस में, अगर किसी तरह का दिक्कत हो तो वो उसको उस तरीके से हैंडल कर सके। तो इसीलिए वो सारा कुछ नोट डाउन करके, जॉट डाउन करके अपना पॉइंट्स बना करके रख लेते हैं। फिर उसके बाद जो डॉक्टर्स जो सर्कलाज करते हैं वो आपको अंडर जनरल एनेस्थीसिया आपका सर्कलाज का प्रोसेस कंप्लीट होता है। तो आपको उस टाइम पे कुछ भी नहीं समझ में आएगा कि आपका सर्कलाज का प्रोसेस कैसे हो रहा है, कि, किस तरीके से हो रहा है, वो आपको समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगा। जब आपका कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस तो उस टाइम पे जब आप यूरिन पास करोगे तो थोड़ा बहुत आपको ब्लीडिंग वगैरह हो सकता है। ब्लीडिंग इन द सेंस कि स्पॉटिंग हो सकता है, थोड़ा बहुत हो सकता है, क्योंकि आपको जब उस एरिया को छेड़छाड़ कर किया जाएगा, सर्विक्स का एरिया को छेड़छाड़, वेजाइना के एरिया को छेड़छाड़ किया जाएगा, तो थोड़ा बहुत तो ब्लीडिंग होगा ही। तो वही थोड़ा बहुत स्पॉटिंग, थोड़ा बहुत ब्लीडिंग होता है। और I think एक या दो दिन टाइम मुझे लगा था टोटल रिकवर करने में। और जो मेन जो चीज़ है कि Is It Painful, तो no, it is not at all painful. Painful बिल्कुल भी नहीं होता है। हाँ, थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल लगता है कि जैसे आप चल रहे हो तो थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल, अनईजी सा लगता है, लेकिन पेनफुल मैं नहीं कहूँगी कि ये पेनफुल लगता है। थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल, अनईजी ज़रूर लगेगा, तो वो भी एक या दो दिन लगेगा। उसके बाद में आपका टोटल, अ, रिकवरी हो जाता है। उसके बाद तीसरी जो चीज़ मैं बताना चाह रही थी वो है कि ये जो स्टिचेस लगते हैं सर्विक्स में, तो ये कब निकलता है। देखिए, जो नॉर्मल जो डिलीवरी होती है, अगर नॉर्मल डिलीवरी के केस में जो स्टिचेस है, जहाँ तक मुझे पता है, I think, uh, delivery के कुछ हफ्ते पहले वो स्टिचेस को हटा दिया जाता है। बट सी, मेरा सी सेक्शन, uh, डिलीवरी था और वो प्लान्ड सी सेक्शन था, तो doctor ने मुझे कह दिया था कि जब आपका डिलीवरी होगा, जब, uh, सी सेक्शन आपका होगा, तो उस टाइम पे ही वो स्टिचेस हटा देंगे। तो सिमिलर प्रोसेस हुआ कि उसी टाइम पे स्टिचिंग हट गया। ये था मेरा सर्विकल सर्कलाज का एक्सपीरियंस और बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुआ था, पेनफुल तो नहीं था, अनकंफर्टेबल, अनईजी मैं ज़रूर कहूँगी बार बार कि अनकंफर्टेबल लगेगा, अनईजी लगेगा, बट पेनफुल नहीं होता है ये। और पेन किलर्स वगैरह जो भी, अ, दवाई वगैरह होता है वो डॉक्टर्स फिर, अ, रिकमेंड कर ही देते हैं अपने हिसाब से, आपका हेल्थ हिस्ट्री देख करके, अ, रिकमेंड करते हैं doctor. होप, अ, मैंने सही तरीके से आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आपको लगता है कि मेरा explanation सही था तो प्लीज़, अ, कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके बताइएगा। आपके साथ में भी आपका जो एक्सपीरियंस है वो भी मेरे साथ में शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में लिख करके। और अगर कोई चीज़ मैंने मिस कर दिया है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जिससे कि जो ये वीडियो देख रहे हैं उनको भी थोड़ा बहुत हेल्प मिले ये चीज़ देख करके, और आपका एक्सपीरियंस देख के और मेरा एक्सपीरियंस देख करके उनको भी कुछ समझ में आए। और प्रेगनेंसी के टाइम पे बहुत सारी चीज़ें दिमाग में चलते रहती है। ट्विन प्रेगनेंसी के टाइम पे तो और भी बहुत सारी चीज़ें दिमाग में चलते रहती है, क्योंकि कुछ ना कुछ हर महीने, कुछ ना कुछ हर हफ्ते कुछ ना कुछ लगा ही रहता है और हमें समझ में नहीं आता है कि ये क्या है। तो बस अब वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा नहीं करती हूँ, यहीं पे मैं इस वीडियो को एंड करती हूँ। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि लोगों जो प्रेग्नेंट जो लेडीज़ होती हैं उनके दिमाग में ये सारे क्वेश्चंस बहुत चलते रहता है। जिनको अगर सर्विकल सर्कलाज रेकमेंड किया गया है तो उनके दिमाग में भी ये चलता है कि ये करवाना है कि नहीं करवाना है, पेनफुल होता है कि नहीं पेनफुल होता है, कैसे प्रोसेस होता है, बहुत लंबा प्रोसेस होता है कि छोटा प्रोसेस होता है, उसके बाद क्या होता है, सर्कलाज करने के बाद में क्या होता है, स्टिचिंग है तो स्टिचिंग कब हट, स्टिचेस कब हटेगा, ये बहुत सारे क्वेश्चंस दिमाग में चलते रहते हैं। तो आई होप बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने ये आपको एक्सप्लेन किया है। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर से कीजिएगा और मिलती हूँ एक नए कंटेंट के साथ में एक नए व्लॉग में। और आज के लिए bye bye, take care, stay safe.